नमस्कार, स्वागत है आपका TNP News देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ शाहनवाज मिर्जा। उत्तर प्रदेश के बनारस में मछली शहर के सांसद बीपी सरोज ने G20 को लेकर यह कहा कि बाबा विश्वनाथ की नगरी Kashi में विदेशी मेहमान आ रहे हैं, हम सभी काशीवासी उसी अंदाज में उनका स्वागत कर रहे हैं और विदेशी मेहमानों का फूल और रुद्राक्ष की माला देकर स्वागत किया जा रहा है। स्वागत के मौके पर एयरपोर्ट के डायरेक्टर आर्म्य सान्याल मौजूद रहे और उन्होंने आगे कहा कि वाराणसी पीएम नरेंद्र मोदी का संसदीय क्षेत्र है और G20 की अगुवाई भी कर रहा है। ऐसा ही कई मुद्दों को लेकर हमारे संवाददाता ने सांसद वीपी सरोज और एयरपोर्ट डायरेक्टर अर्मिला सान्याल से खास बातचीत की। आपको सुनवाते हैं उनका क्या कुछ कहना है।
देश G20 सम्मेलन मना रहा है, उसको लेकर के Kashi में भी G20 का बैठक होने वाला है। बैठक में को लेकर के किस तरीके की तैयारियां, हमारे साथ एयरपोर्ट की डायरेक्टर आर्मा सन्याल जी हैं, उनसे जानते हैं। मैम, एयरपोर्ट की तरफ से मेहमानों का किस तरीके से मेहमान नवाजी की गई?
मैं माननीय सांसद जी का बहुत बहुत आभार करना चाहूँगी, क्योंकि हमारे सलाहकार समिति के अध्यक्ष हैं माननीय सांसद जी, और वो दो तीन महीने से बहुत इंटरेस्ट लेके मुझे मार्गदर्शन करते रहे, जिसकी वजह से हमने एयरपोर्ट को बहुत सुंदर सजा दिया। पारंपरिक उत्तर प्रदेश की जो स्वागत है और Kashi की स्वागत, माननीय सांसद जी ने रुद्राक्ष के माला और अंग वस्त्र के से स्वागत किया और एयरपोर्ट की तरफ से गुलाब की कली भी दिया गया है एरोब्रिज में, शहनाई बजाया गया है। नीचे एक संयुक्त टीम बनी, राज्य शासन और एयरपोर्ट, और हम सब मिलकर एकजुट होकर ये काम कर रहे हैं कि ताकि मेहमानों को लगे कि बहुत भव्य स्वागत हुआ।
बिल्कुल, Kashi मेहमान नवाजी के लिए जानी जाती है। हमारे साथ मछली शहर के सांसद बीपी सरोज जी हैं, उनसे जान लेते हैं किस तरीके से मेहमानों का यहाँ पर स्वागत किया गया, क्या दे करके उनका।
जैसा कि अभी एयरपोर्ट डायरेक्टर महोदया ने आपको बताने का काम किया, हम लोग तो काफ़ी समय से उत्साहित हैं और हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी का हम लोगों को संदेश भी है कि जहाँ जहाँ G20 का आयोजन हो रहा है वहाँ के सांसद, वहाँ के जनप्रतिनिधि अपना उत्साह के साथ भाग लेने का काम करें। और हम लोगों में ऐसा उत्साह रहा है, हमारी लगातार यहाँ के डायरेक्टर से लोकेशन लिया जा रहा है, बात हो रही है कि जो है कौन-कौन सी फ्लाइट से कौन-कौन के देश के लोग आ रहे हैं। अभी कनाडा के लोग आए, अभी ढाई बजे जो है विस्तारा से भी कुछ लोग आ रहे हैं और हम सब लोग जो है यहाँ पर उनको विशेष जो है स्वागत करने का काम कर रहे हैं। उनको अंगवस्त्र दे करके, रुद्राक्ष की माला भेंट करके, पुष्प गुच्छ दे करके, हर तरह से जो है कोशिश की जा रही है कि जितने भी अन्य कंट्री के लोग आए, लगभग उन्नीस कंट्री के लोग भाग लेने जा रहे हैं और सब लोग जो है यहाँ खुश होकर के जाएं हमारे माननीय देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी के अध्यक्षता में।
कही जाती है कि Kashi मेहमान नवाजी के लिए जानी जाती है, रुद्राक्ष की माला देने का क्या रीजन है उसके लिए?
देखिए, ये बाबा भोलेनाथ का एक नगरी है और बाबा भोलेनाथ का ये बड़ा प्रिय जो है और ये प्रिय माला जो है अगर किसी को दिया जा रहा है तो सारे विघ्न बाधाएं जो होती हैं दूर होती हैं और हम सब लोग जो है रुद्राक्ष की माला इसी जो है आस्था के साथ जो है उसको धारण करने का काम करते हैं कि जितने भी जो है विघ्न भोलेनाथ उसको सब दूर करने का काम करेंगे। बहुत।